हेलो, MS Excel में WordArt फंक्शन का यूज़ किसी भी टेक्स्ट को स्टाइल में लिखने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे हम WordArt को करेंगे। तो WordArt को करने के लिए इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद text group में जाएंगे और यहाँ पे WordArt यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे WordArt स्टाइल आ जाएंगे। जिस भी स्टाइल में हमें WordArt बनाना है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये लिखने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। सपोज़ करो यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम यहाँ पे लिखना है तो उसको स्टाइल में करना है। फिर ysgyan tech ये लिखा, ysgyan tech। लिखने के बाद अगर इसको थोड़ा और बड़ा करना चाहते हैं तो इसको फिर सेलेक्ट करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका साइज़ बढ़ा देंगे। यहाँ पे इसका साइज़ 72 ये रखा। रखने के बाद इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे। यहाँ पे अगर ये हमने जो लिखा हुआ है यहाँ पे इसका शेप स्टाइल हमने चेंज करना है तो यहाँ पे ये ऑप्शन पड़े हुए हैं, ये देखो, जिसके ऊपर हम क्लिक करेंगे वही इसमें आ जाएगा। ये सभी शेप स्टाइल है। और यहाँ पे चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये शेप स्टाइल सभी यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखो यहाँ पे चेंज हो रहा है, जो भी चाहिए वो शेप स्टाइल यहाँ पे चेंज हो रहा है। सपोज करो हमें यहाँ पे शेप स्टाइल ये चाहिए तो यहाँ पे हमने क्लिक किया तो ये शेप स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे अगर हम इसको शेप फिल किसी और कलर में इसको शेप फिल करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे शेप फिल पे जाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे दिया गया है कलर, ये कलर हम कोई भी यहाँ पे चूज़ करेंगे उसी कलर में ये आ जाएगा। जैसे हमने इस कलर में किया तो ये देखो शेप फिल यहाँ पे ये होके आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप फिल पे जाएंगे। शेप फिल पे जाने के बाद ये आगे है पिक्चर। अगर हम यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है इसकी बैकग्राउंड में कोई पिक्चर यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे पिक्चर पे। पिक्चर पे क्लिक करने के बाद अगर हमने यहाँ पे कंप्यूटर में कोई पिक्चर रखी हुई है उसको यहाँ पे लगा सकते हैं। फ्रॉम ए फाइल यहाँ पे इसको ब्राउज़ करेंगे। ब्राउज़ करने के बाद ये जैसे यहाँ पे ये सभी पिक्चरें दी गई हैं, जो भी हम इसकी बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे सपोज़ करो हमें ये चाहिए, यहाँ पे फर्स्ट में क्लिक किया इस पिक्चर पे और यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक किया तो इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी।
इसके बाद यहाँ पे शेप फिल पे जाएंगे फिर, और इसके बाद है ग्रेडियंट। तो ये अगर चेंज करना है तो यहाँ पे दिया गया है, जो भी चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे वही यहाँ पे आ जाएगा। अगर ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया तो ये यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद शेप फिल फिर यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद आ गया है टेक्सचर, अगर इसको चेंज करना है तो ये भी यहाँ पे दिए गए हैं, कोई भी स्टाइल जैसे किसी भी के ऊपर हम क्लिक करेंगे वही यहाँ पे आ जाएगा। सपोज करो हमें ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये आ गया यहाँ पे। इसके बाद आ गया है शेप आउटलाइन। ये जो आउटलाइन है, ये जो wordart की आउटलाइन है, इसको अगर हमने चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे शेप आउटलाइन। इसके बाद किस कलर में करना है, जैसे सपोज करो इसको रेड में करना है, ये देखो रेड पे क्लिक किया तो ये रेड में आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप आउटलाइन पे जाएंगे, वेट यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये जो आउटलाइन है किस मोटाई में चाहिए हमें, तो यहाँ पे ये देखो सारे यहाँ पे दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये इसमें चाहिए तो इसमें किया तो ये देखो शेप आउटलाइन इसमें ये आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे, आ गया है डैशेस। अगर ऐसे चाहिए, ये स्टाइल चाहिए, ये देखो सभी स्टाइल है यहाँ पे, जो भी स्टाइल चाहिए उस पर क्लिक करेंगे उसी स्टाइल में ये आ जाएगा। सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो शेप आउटलाइन ये चेंज हो गया। इसके बाद आ गया है शेप इफेक्ट्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद है प्रीसेट, यहाँ पे प्रीसेट के ये ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे हमें कौन सा चाहिए या ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, ये यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद शेप इफेक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, आ गया शेडो। अगर ये wordart शेडो में चाहिए तो ये शेडो यहाँ पे दिए गए हैं स्टाइल। इनर में ये देखो स्टाइल पड़े हुए हैं, या और चाहिए यहाँ पे ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम शेडो भी wordart को लगा सकते हैं। इसके बाद है रिफ्लेक्शन, अगर ये wordart रिफ्लेक्शन स्टाइल चाहिए तो ये सभी रिफ्लेक्शन स्टाइल है। ये देखो सपोज करो हमें ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो इस wordart की रिफ्लेक्शन यहाँ पे ये आ गई। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, आ गया ग्लो। अगर ये wordart ग्लो में चाहिए तो यहाँ पे ये सभी ग्लो में दिए गए हैं, इस ग्लो में चाहिए तो इस पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये ग्लो में आ जाएगा, यहाँ पे ये wordart इस ग्लो में आ गया। इसके बाद आगे फिर क्लिक करेंगे, आगे है सॉफ्ट एजिस, यहाँ पे अगर ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे किसी के ऊपर, वो एजिस यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद आ गया वीवर, इसमें चाहिए तो इसमें भी ये स्टाइल दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये इस स्टाइल में चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये इस स्टाइल में आ जाएगा। थोड़ा सा इसको यहाँ पे रखेंगे इसके बाद यहाँ पे फिर जाएंगे, आगे है थ्री डी रोटेशन, तो ये रोटेशन है किस रोटेशन में चाहिए, ये सारे यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं। जो भी यहाँ पे रोटेशन में चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे, उसी रोटेशन में ये आ जाएगा। सपोज करो हमें इस रोटेशन में चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये जो है wordart इस रोटेशन में आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे wordart पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आ गया है यहाँ पे टेक्स्ट फील। ये जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ysgyan tech, तो ये जो टेक्स्ट है इसका कलर अगर हमने चेंज करना है इस सारे को सिलेक्ट करेंगे। ये सारा सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद टेक्स्ट फील्ड यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे कलर कौन सा फिल करना है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये कलर यहाँ पे फिल होके आ जाएगा। तो अब सपोज करो हमें ये कलर चाहिए ब्लू, तो यहाँ पे क्लिक किया, ये ब्लू कलर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे पिक्चर, अगर यहाँ पे पिक्चर ये लगानी है तो यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करेंगे। पिक्चर पे क्लिक करने के बाद फ्रॉम ए फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कौन सी पिक्चर यहाँ पे लगानी है, जैसे सपोज करो ये पिक्चर हमने लगानी है। इसके बाद इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये पिक्चर ये टेक्स्ट के लिए अप्लाई हो जाएगी ये। इसके बाद फिर यहाँ पे टेक्स्ट फिल पे जाएंगे और आगे है ग्रेडियंट, अगर इसका चेंज करना है तो ये ग्रेडियंट यहाँ पे दिया गया है, जिसमें भी चाहिए ये ग्रेडियंट उसमें चेंज हो जाएगा। सपोज करो हमें इसमें चाहिए तो इसमें क्लिक किया, ये ग्रेडियंट यहाँ पे टेक्स्ट का चेंज हो गया। इसके बाद फिर यहाँ पे टेक्स्ट फिल के मोर बटन पे जाएंगे और आ गया है टेक्सचर। तो टेक्सचर को अगर चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, कौन सा टेक्सचर टेक्स्ट के लिए चाहिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो चेंज हो रहा है। सपोज करो हमें ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो ये जो टेक्स्ट है इसके लिए ये टेक्सचर ये आ गया। अगर ये जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है इसकी आउटलाइन हमने चेंज करनी है, आउटलाइन पे क्लिक करेंगे। टेक्स्ट आउटलाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कौन सा कलर चाहिए आउटलाइन के लिए उस पे हमने क्लिक करना है, वही आउटलाइन यहाँ पे आ जाएगी। सपोज करो ये रेड में रखना है, यहाँ पे रेड पे क्लिक किया तो ये देखो ये जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है इसकी जो ये आउटलाइन है ये रेड कलर में आ गई। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और आगे है यहाँ पे वेट, अगर किस मोटाई में चाहिए तो ये देखो ये जो टेक्स्ट है जितनी मोटाई में चाहिए ये देखो उतनी मोटाई में आ रहा है। तो हमें सपोज करो ये इस मोटाई में चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद फिर हम इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट किया। अगला है यहाँ पे टेक्स्ट आउटलाइन पे डैशेस, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डैशेस यहाँ पे स्टाइल आ जाएंगे। जो भी स्टाइल चाहिए, जैसे सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये डैशेस में ये टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखो।
तो इस प्रकार हम यहाँ पे डैशेस यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके बाद ये डैशेस यहाँ से हटाने हैं, कंट्रोल जेड यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये डैशेस यहाँ से चले जाएंगे। इसके बाद हम इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट्स पे जाएंगे। तो इसमें सबसे पहले दिया गया है शेडो। अगर ये शेडो में रखना है तो ये स्टाइल यहाँ पे दिए गए हैं। ये देखो शेडो में ये चेंज हो रहा है, जिसके ऊपर पॉइंटर ले जा रहे हैं तो ये चेंज हो रहा है। ये देखो ये चेंज हो गया, इसके ऊपर क्लिक किया, ये यहाँ पे आ गया। इसके बाद ये सेलेक्ट ही रखा है। इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट्स पे जाएंगे, दूसरा है रिफ्लेक्शन। तो ये यहाँ पे रिफ्लेक्शन है, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये रिफ्लेक्शन चेंज हो रही है। ये देखो इसकी रिफ्लेक्शन ये चेंज हो रही है। यहाँ पे क्लिक किया तो ये टेक्स्ट की रिफ्लेक्शन यहाँ पे आ गई। इसके बाद ये रिफ्लेक्शन यहाँ पे आ गई है। अगर हम इस रिफ्लेक्शन को हटाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिफ्लेक्शन और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो इस टेक्स्ट की रिफ्लेक्शन यहाँ से चली जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट्स पे क्लिक करेंगे, आ गया ग्लो। अगर इसको ग्लो में करना चाहते हैं, ये जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है तो ये सारे यहाँ पे स्टाइल हैं, किस ग्लो में चाहिए, जैसे ये देखो इसमें चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये जो हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है इस ग्लो में आ जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट्स पे जाएंगे और अगला है बीवर। यहाँ भी स्टाइल दिए गए हैं, जिस भी स्टाइल में चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वही यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद आ गया है थ्री डी रोटेशन। अगर ये टेक्स्ट जो लिखा हुआ है हमने यहाँ पे, इसको थ्री डी रोटेशन में करना चाहते हैं तो ये थ्री डी रोटेशन में कर सकते हैं। जैसे कोई भी यहाँ पे स्टाइल लेंगे, सपोज करो हमने ये स्टाइल लिया, तो ये स्टाइल लेने के बाद ये देखो जो हमने यहाँ पे लिखा था ये थ्री डी रोटेशन में हो जाएगा। इसके बाद इसको यहाँ पे अंडू करेंगे, ये अंडू किया। इसके बाद आ गया है टेक्स्ट इफेक्ट्स में ट्रांसफॉर्म, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत से यहाँ पे स्टाइल आ जाएंगे। ये देखो इसमें चाहिए या इसमें चाहिए या इसमें चाहिए, बहुत से यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं, जिसमें भी ये टेक्स्ट हमें चाहिए उस स्टाइल में ये बन के आ जाएगा। ये देखो जो भी स्टाइल यहाँ पे चाहिए हम उसी के ऊपर क्लिक करेंगे और वही स्टाइल यहाँ पे टेक्स्ट का बन के आ जाएगा। सपोज करो हमें ये इस स्टाइल में चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये टेक्स्ट जो है इस स्टाइल में लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो इस स्टाइल में ये टेक्स्ट लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार यहाँ पे हम WordArt को किसी भी स्टाइल में चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने WordArt स्टाइल के बारे में जाना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।